दोस्तों ये स्त्री तो बॉक्स ऑफिस में बड़े बड़े मर्द से भी आगे निकली, यानी कि गाइस यहाँ पे industrial hit on the way. Hello guys, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका Stree 2 के डे 33, यानी कि यहाँ 33वें दिन के दोस्तों Stree 2 के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के प्रिडिक्शन के एपिसोड में। वहीं गाइस इसके अलावा हम लोग ये भी देखेंगे कि ये जो मूवी है ये अभी बुक माई शो में कितना टिकट सोल्ड आउट कर रही है, क्योंकि ये मूवी आप लोग कह सकते हो कि बस दोस्तों बस सामने नज़दीक खड़ी ही है जवान के लाइफ टाइम के रिकॉर्ड को बीट करने की ओर, क्योंकि इस मूवी की कल तक की कमाई ऑफिशियली संडे तक की कमाई भाई 580 करोड़ दोस्तों पहुंच गई है, यानी कि यहाँ पे सिर्फ 5 करोड़ आएगा और ये इंडस्ट्रियल हिट हो जाएगा। यहाँ पे अब कोई भी शक नहीं है कि ये मूवी 600 करोड़ करेगी दोस्तों, मतलब 600 करोड़ इसको अब करना ही है। यहाँ पे आराम से ये मूवी 600 करोड़ जो क्लब है उसमें एंट्री लेने वाली है। तो देखेंगे कि आज यानी कि अपने मंडे के दिन, जो कि गाइस देखो अक्सर ही इसका ये जो मंडे है ये काफ़ी अच्छा गुजर रहा है। पहला मंडे भी काफ़ी अच्छा था, सेकंड मंडे भी, तो गाइस यहाँ पे ये फिफ्थ मंडे भी आज तक की जितनी भी मूवी आई है उन सबसे ज़्यादा गाइस ये कमाने वाली है, क्योंकि आज है हॉलीडे मिलादुल नबी। तो गाइस यहाँ पे चेक करेंगे स्त्री के आज का कलेक्शन, साथ ही साथ यहाँ पे the greatest of all time का भी हालचाल देखेंगे। और बॉक्स ऑफिस में पहले रिलीज़ किया गया था तो मुंह की खाई थी, लेकिन जब री रिलीज़ किया गया तो भाई साहब यहाँ पे तबाही मचा दी। TUMBBAD ने बॉक्स ऑफिस में ला दिया बाढ़, 3 दिनों तक खूब कमाई। आज है इसका मंडे, तो क्या रहेगा नंबर देखेंगे। तो कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो यहाँ पे सबसे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं कि स्त्री का आखिर क्या हालचाल है इसके मंडे का। उससे पहले बात करते हैं कि कल का ऑफिशियल क्या रहा था। तो गाइस कल का जो रिपोर्ट था वो कुछ छः करोड़ पिचासी लाख रुपए था, 6.85 करोड़, और इस मूवी ने कुछ 580 करोड़ जमा कर लिए थे। और ये फिफ्थ वीकेंड में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली दोस्तों मूवी बन गई थी, यानी कि उरी जो लास्ट 13 करोड़ गाइस शुरुआत के 3 दिनों में किया था, इसने उसके रिकॉर्ड को भी दोस्तों बीट कर दिया और 16 करोड़ कुछ बॉक्स ऑफिस के पेटारे से निकाला। तो गाइस ये था कल तक का हिसाब, लेकिन आज क्या करेगी ये मूवी? तो अगर हम लोग आज की ऑक्यूपेंसी के ऊपर निगाहें डालें तो भाई मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी 9:30, ठीक है, हॉलीडे है, लेकिन यहाँ पे गाइज ये ऑक्यूपेंसी अभी जो फ्राइडे गया है उससे तो बेटर ही है। आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी लगभग 19 रहता है। हालांकि गाइज देखो जो संडे की ऑक्यूपेंसी है वो तो यार बवाली थी, संडे की इवनिंग की ऑक्यूपेंसी 40 के करीब थी, लेकिन यहाँ पे इसकी आज की यानी कि आज मंडे के दिन की ऑक्यूपेंसी लगभग 17% की है। हालांकि मुझे एक वक्त लग रहा था कि शायद ये मूवी आज जो हॉलीडे है इसकी वजह से ये कर लेगी कुछ 4-5 करोड़ रुपए की कमाई, लेकिन क्या ये कर रही है या फिर मामला अलग है? तो गाइज अगर हम लोग यहाँ पे चेक करें तो ठीक है, ऑक्यूपेंसी ठीक ठाक है। ये जो वीकेंड वीक डेज गया है, अभी थर्सडे उससे तो अच्छा है भाई। भाई यहाँ पे अगर हम लोग मुंबई की बात करते हैं तो कुछ चार सौ छप्पन शोज़ है और यहाँ पे ऑक्यूपेंसी सत्रह प्रतिशत की, दिल्ली में अठारह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, लगभग छः सौ अठहत्तर शोज़। दोस्तों पुणे में दो सौ कुछ शोज़ उन्नीस प्रतिशत की ऑक्यूपेंसी, बेंगलुरु में कुछ एक सौ पैंतालीस गाइस शोज़ उनतीस प्रतिशत की ऑक्यूपेंसी, हैदराबाद में कुछ पिछहत्तर शोज़ तेरह प्रतिशत की ऑक्यूपेंसी, कोलकाता में दोस्तों एक सौ बहत्तर शोज़ पंद्रह परसेंट की ऑक्यूपेंसी, अहमदाबाद दो सौ तिरासी शोज़ इलेवन परसेंट की ऑक्यूपेंसी। तो आप लोग कह सकते हो कि हाँ ऑक्यूपेंसी ठीक ठाक आई, लेकिन वो जो गाइस ऑक्यूपेंसी आनी चाहिए थी जैसी, हाँ ठीक है आज संडे वाला गाइस हॉलीडे तो नहीं है हर जगह, देखो भाई वैसे तो है ये नेशनल हॉलीडे, लेकिन लोग काम पे चले जाते हैं तो संडे जैसा गाइस स्वाद तो नहीं ही मिलेगा। लेकिन फिर भी बीस पच्चीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी अगर इसकी इवनिंग रहती तो मैं भी शायद ये चार करोड़ तो कर लेती। लेकिन अभी अगर हम लोग देखें तो गाइस इस मूवी ने अभी ये जो फ्राइडे अभी गया है इसमें शायद कुछ तीन करोड़ की कमाई जो की थी, ये जो मामला है दोस्तों इसका आज कुछ थोड़ा सा उससे बेटर रह सकता है। जी गाइस चार करोड़ नहीं लेकिन साढ़े तीन करोड़ तो दोस्तों ये ज़रूर करेगी। इस मूवी ने कुछ पाँच सौ अस्सी करोड़ कमाई की थी, मैं साढ़े तीन करोड़ का प्रेडिक्शन लगा रहा हूँ आज, यानी कि अपने मंडे के दिन ये साढ़े तीन करोड़ कर रही है, यानी कि पाँच सौ तिरासी करोड़ पचास लाख रुपए, यानी कि इसको कल का सहारा लेना पड़ेगा, ट्यूसडे का सहारा लेना पड़ेगा, अपने चौंतीसवें दिन का सहारा लेना पड़ेगा जवान के रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए। जी हाँ ये मूवी चौंतीस दिनों में जवान के रिकॉर्ड को नेस्तो नाबूद कर देगी, यानी कि अगर पाँच सौ तिरासी करोड़ पचास लाख रुपए आज तक हो गया है तैंतीस दिन तक का, तो कल मैं कुछ दो करोड़ मान के चलूँगा तो गाइज ये मूवी ऑलमोस्ट पाँच सौ छियासी करोड़ पहुँच जाएगी और पाँच सौ पिचासी करोड़ है जवान का, यानी कि चौदह दिनों में ही दिखा दिए भाई साहब, ये चौदह बोल रहा हूँ, चौंतीस दिनों में ही दिखा दिए यहाँ पे जवान को दिन में तारे। बाकी दोस्तों अगर हम लोग चेक करें कि हाईएस्ट हाईएस्ट हमारे अनुसार तैंतीसवें दिन सबसे ज़्यादा गाइस किसने कलेक्शन किया था और ये उस लिस्ट में किस में है, क्योंकि गाइस यहाँ पे अगर हम लोग देखें हर दिन ये एक नया रिकॉर्ड बना रही है। तो तैंतीसवें दिन सबसे ऊपर थी थ्री इडियट्स दो करोड़ अड़तालीस लाख रुपए, जी गाइस दो करोड़ अड़तालीस लाख रुपए, पठान थी दो पैंतालीस, उरी सर्जिकल स्ट्राइक एक करोड़ तिहत्तर लाख रुपए। तो गाइस ये तो आगे निकलने वाली है इन सभी मूवी से बहुत ज़्यादा आगे, क्योंकि ये मूवी कुछ साढ़े तीन करोड़ कर रही है। आपको क्या लगता है कि आज ये साढ़े तीन करोड़ कर पाएगी या नहीं, बताना ज़रूर। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे अब हम लोग बात करते हैं the greatest of all time का कल का क्या सीन था और आज का क्या सीन सिनारियो रहेगा। तो कल ऑफिशियल पंद्रह करोड़ के नंबर आए, जहां तमिल से थर्टीन पॉइंट एट फाइव करोड़, हिंदी कुछ एक करोड़ दोस्तों देके गया, तेलुगु ने कुछ पंद्रह लाख रुपए जमा करवाए। दोस्तों इस तरीके से ये मूवी कुछ दो सौ चौदह करोड़ के करीब तो चली गई थी, दो सौ चौदह करोड़। लेकिन अगर हम लोग आज की बात करें, आज की ऑक्यूपेंसी तेलुगु की, तमिल की मॉर्निंग उन्नीस नाइनटीन, आफ्टरनून लगभग ट्वेंटी नाइन और इवनिंग फोर्टी टू चला जाता है। ठीक है, ऑक्यूपेंसी गाइस इसकी ठीक थी। हिंदी की मॉर्निंग लगभग सेवन, आफ्टरनून लगभग थर्टीन और इवनिंग लगभग साढ़े बारह। तो गाइस यहाँ पे इस तरीके का कुछ सीन, इस तरीके का कुछ सिनारियो इसका रहा है। तो अगर हम लोग देखें कि कि भाई कि ये मूवी आज कमा कितना सकती है, क्योंकि लास्ट के नॉन हॉलीडे के दिन यानी कि फ्राइडे के दिन इस मूवी ने कुछ छः करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी, यानी कि अपने डे उन डे नाइन नाइन्थ। तो गाइज यहाँ पे ये मूवी क्या उतना कर पाएगी? तो देखो भाई आ, मुश्किल होगा, लेकिन ज़रूर गाइज कोशिश करेगी ये मूवी की साढ़े छः करोड़ तो जा, जा सके, जी हाँ साढ़े छः करोड़ तक जा सके, ऐसा ऐसा मुझे लग रहा है कि दोस्तों ये कर सकती है। और इस तरीके से इस मूवी की जो गाइस नेट कमाई है कुछ दो सौ दो सौ बीस करोड़ पहुंच जाएगी, दो सौ बीस करोड़। ऑलरेडी ऑलरेडी ये मूवी कुछ कुछ ग्यारह दिनों में गाइस चार सौ दस करोड़ तक पहुंच गई थी। तो छः करोड़ ग्रॉस, लगभग साढ़े सात करोड़ ओवरसीज डेढ़ करोड़, यानी कि ये मूवी नौ करोड़ कर रही है, फिर भी ग्रॉस वर्ल्ड वाइड यानी कि चार सौ बीस करोड़ तक का आप लोग इसका वर्ल्ड वाइड मान लो दोस्तों हो जाएगा, चार सौ बीस करोड़ बीस्ट मूवी। अब बात करते हैं कि भाई यहाँ री रिलीज़ होने के बाद किस तरीके के नंबर दोस्तों हासिल की, किस तरीके के नंबर यहाँ पे हासिल की तुम्बाड़ ने। तो गाइज देखो first day 1.65 crore, second day इस मूवी की कमाई अप्रॉक्सीमेटली दो करोड़ पैंसठ लाख रुपये रहती है। संडे को भी इस मूवी ने अच्छा कलेक्शन किया, तीन करोड़ तीन करोड़ चार लाख चार लाख रुपए। तो टोटल कमाई सेवन पॉइंट थ्री फोर करोड़ की कमाई हुई है। लाइफ टाइम में ही जितनी भी अभी तक री रिलीज़ हुई है उन मूवी ने दस करोड़ तक ही किया है। रॉक स्टार इसने तो तीन दिनों में ही सात करोड़ ले आया, यानी कि री रिलीज री रिलीज़ की अगर हम लोग हिस्ट्री की बात करते हैं तो ये सबसे बड़ा गाइस कलेक्शन है, ये सबसे बड़ा ब्लॉकबस्टर है। लेकिन आज क्या होगा, क्योंकि यहाँ हम तो पाँच करोड़ सोच रहे थे भाई यहाँ Stree 2 का, तो वो थोड़ी पीछे चली गई है, तो भाई इसका क्या होगा? देखो भाई आएगा तो गाइस ओपनिंग डे से ज़्यादा ही, यानी कि इसका वेरी फर्स्ट जो ओपनिंग डे था एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए, उससे तो ऊपर आने वाला है। इस मूवी ने कुछ सात करोड़ चौंतीस लाख रुपए की कमाई की थी, इसमें मैं कुछ एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए दोस्तों ऐड करूँगा और ये मूवी कुछ नौ करोड़ दस लाख रुपए कमाने वाली है, यानी कि आज भी ये मूवी कुछ पौने दो करोड़ दोस्तों करेगी, यानी कि तुम्बाड़ तुम्बाड़ दस करोड़ के काफ़ी नज़दीक है। और और आप लोग कह सकते हो कि मुझे लगता है कि ये एक एक कहानी है किसी मूवी के सक्सेस की, वो मुकाम जो उसको पहले नहीं मिला था वो अब दे दिया गया है। पहले साढ़े तेरह करोड़ लाइफ टाइम नेट था और अभी के नौ करोड़ प्लस साढ़े तेरह करोड़ के दोस्तों नंबर को जोड़ लेते हैं तो ये कुछ तेईस करोड़ हो जाता है, यानी कि पंद्रह करोड़ के बजट की मूवी ने तेईस करोड़ कर लिया है। हालांकि इसका अभी प्रमोशन भी काफ़ी अच्छा किया गया था, बहुत ज़्यादा गाइस प्रमोशन हुआ था, तो जिसकी वजह से थोड़े पैसे खर्चे हुए होंगे, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये री रिलीज़ होने के बाद लाइफ टाइम बीस पच्चीस करोड़ तो जा सकती है। आपका क्या कहना है बताना ज़रूर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।